एक लड़की को किड्नैब कर लिया जाता है, उसमें से जो किड्नैबर था, यो उस लड़की को जानता था, दूसरा किड्नेबर बहुत ज़्यादा डेंजरास है उस वज़े से इस मूवी में बहुत सरी कॉम्प्लिकिशन्स होती है इसके अलग-अलग situation आपको हमेशा आपकी seat के age पर रखेंगे तो अंदर इस वीडियो को ज़रूर देखेगा अब बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम दो लोगों को शॉपिंग करता देखते है पर इस शॉपिंग बहुत ही अजीब तरीके से थी इसमें drilling के सामान थे एक रूम को soundproof करने के लिए बहुत सारा सामान इन्होंने बाइक किया घर में आने के बाद इन्होंने एक रूम को soundproof create कर दिया उसमें एक bed भी लगा दिया जंगल में एक location के पास जाकर उसे हो मार करकर आते है उनके पास एक van थी जिसे भी वो फिर से soundproof बनाते है इनके bag में हम देख सकते हैं कि रसी, पट्टी, इस तरीके की चीज़ी थी ये दोनों फिर ready हुए, अपने van में एक जगा पर वो नज़र रखते है इन्होंने अपने mask वेग्राबेन है, और एक लड़की जब यहाँ से जा रही थी तो उसे हो किड्नाप कर लेते है, गाड़ी में ले जाकर उसके हाथ पेर बान देते है लास सीन्स में हमने इनका जो place देखा था, जिस room को इन्होंने soundproof बना है, bed लगा है इस room में उन्होंने इस लड़की को डाल दिया handcuffs वेगर लगा वेर इसे वो पूरी तरीके से बान देते है उन्होंने उसके थोड़े से कपड़े निकाले और उसके फोटो ले लिए जबरदस्ति उससे दूसरे कपड़े पहना देते है उस बेचारी ने बहुत स्ट्रगल किया पर वो कुछ कर नहीं पाई इसके बाद room में बन करकर वहां से चले गए एक किड़नावर थोड़ी दिर में फिर से उस लड़की के पास है वो कहता है तुम्हारे फादर का number और email मुझे दो तुम्हारे बदले में हमें बहुत सारे पैसे चाहिए है अगर उन्हें ने दे दिये तुम बहुत ही सही सलामत रहोगी थोड़े टाइम में फिर से अपने घर पहुच जाओगी ये email address नमबर लेने के बाद ये दोनों फिर से बाहर आए इन दो किर्णैबल्स में से जिसको ज़्यादा experience नहीं था उसका नाम था टॉम और जिसे बहुत सारा experience था वो prison बहुत बार जाकर आया था इसका नाम था विक विक टॉम से बुचता है क्या तुम डर रहे हो सब कुछ ठीक हो जाएगा एनों ने फिर स्टेला का मोबाल लेकर उसे बन कर दिया स्टेला के फादर को इमेल बेज दे जिसमें टू मिलेन डॉलर्स उन्होंने मांगे हुए थे नेकसिन में हम देखते है टॉम स्टेला की पास आया था उसने उसे देखा और फिर से हो वापस चला गया वो इसके बाद एक दो दिन बीच चुके थे स्टेला के फादर का अब तक कोई भी रिप्लाइन ही आया था वीक टॉम से गयता है कि हमें उसे पानी वेकरा देना पड़ेगा वीक उसे गयता है अब हमें तुमें खिलाना पिलाना पड़ेगा इस वज़े से तुम्हारे माउट से में कलॉट निकालने वाला हो अगर तुम चिलाए तो तुम्हें बेहोश करकर किसी अलग तरीके से हम जिन्दा रखेंगे वैसे भी तुम्हारी चिक किसी को भी सुनाए नहीं देगी ये पूरा रूम साउंड प्रूफ है स्टेला ने इसके लिए नौड किया जब उसके माउट से पट्टी निकाली जाती है तो जोर से वो चिलाने लग गई थी है फिर से उसका मूँ वो बन कर देता है विक ने उसे समझा कि हम दो ही लोग है जो तुम्हें हेल्प कर सकता है इसलिए चिलाओ मत फिर उसे पानी वेगरा पिलाता है कहता है कि अगर तुम्हें टॉयलेट की जरूरत होगी तो एक नंबर दो नंबर इस तरीके से हाथ से हमें बोल देना सिला को टॉयलेट करना था तो अपने फिंगर से उसे वो बता देती है यही पर बेट पर उसे करना पड़ता है बेचारी बहुत रो रही थी यह सारी चीज़े करने के बाद टॉम को हम जरा डिस्टब देखते है यह बात विक ने जान ली थी बुचता है तुम खाना क्यों नहीं खा रहे है टॉम ने कहा कि मेरा मूर नहीं है विक कहता है तुम्हें सही तरीके से अपना खैल रगना पड़ेगा वरना हम प्लान को अंजाम नहीं दे पाएंगे टॉम फिर भी खानी रहा था तो जबरदस्ति उसके मूँ में वो खाना बरता है विक ने उसे कहा कि हमने सब कुछ प्लानिंग किये सारी जीज़े परफेक्ट हो रही है पर फिर भी तुम अपने आप पर डाउट करे हो तुम्हें लगता है कि अंसकसे सूल हो जाएगा इसी वज़े से तुम खाना नहीं खा रहे थे मेरे साथ बोलो कि हम इसे करकर रहेंगे टॉम भी यही जीज़ रिपीट करता है विक के रूम से बाहर जाने के बाद स्टेला की फोटो देखकर वो सैड हो रहा था उसकी तकलिफ उसे देखी नहीं जा रही थी वो स्टेला से मिलने के लिए गया वो से कहती है कि उसे पूप करना है तो इस वज़े से उसके हैंड कब अब उसे निकालने पड़ेंगे वो यह निकालता है उस पर गन निकालता है यानि को कुछ करना पाया स्टेला कहती है कि प्लीज उस तरफ देखो वो इस तरीके से सब नहीं कर सकती है उसने बहुत रिक्वेस्ट की तो टॉम अलग डायरेक्शन में देख लेता है स्टेला ने बकेट लेकर जोर से उसे मारा इससे उसकी गन नीचे गिर गई थी स्टेला ने जल्दी से इसे उठा लिया वो कहती है यह मुझे जल्दी से तुमारी कीज दो टॉम उसके पास आ रहा था उससे गन शिनने की कोशिश करता है बस स्टेला ने गन को शूट कर दिया यही पर उसका मास्क भी हो निकाल ले दिया वो एक्चुल में टॉम को जान दी थी वो उसे देखका सप्राइस ठोगी उससे बुछ थी है कि तुमने इस सब किया क्यो टॉम कहता है कि तुमने मेरी जिन्दगी बरबात किये तुम यहाँ से नहीं जा सकती है तुम्हारी गन मुझे दे दो स्टेला कहती कि प्लीज रूख शाओ मुझे तुम्हें कुछ कहना है पर इससे पहले टॉम ने स्टेला से उसकी गन ले ली जल्दे से फिर से बान देता है टॉम ने कहा कि यह सब तुम्हारे फॉल्ट है तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था तुम्हें उसने वान किया कि अगर विक को इसके बारे में पता चला तो हम दोनों को मार डालेगा थोड़ी दर में विक फिर से वापस आया अब तक स्टेला के फादर पैसे देने के लिए माने नहीं थे इस वज़े से अब विक के बास एक अलग प्लान था वो टॉम से एता है कल का दिन जड़ा एक्जास्टिंग होगा इसके लिए हमें रेडी होना पड़ेगा अगले दिन वो स्टेला की रूम में जाकर कैमेरा विकरा लगा कर आते है विक ने स्टेला से का कि हम तुमें सेड़े टू देंगे इससे प्रोसेस बहुत ही इसी हो जाएगा उनका प्लान था कि विडियो में लाइव स्टेला का फिंगर कट करकर एविडियो उसके फादर को भेजेंगे जिससे वो डर कर इन्हें सारे पैसे दे देंगे स्टेला जब रियलाइस करती है तो बहुत जादा डर जाती है उसके माउथ से पट्टी निकालने के बाद स्टेला ने का यह फादर मुझे पता है कि हम दोनों बहुत जगरते थे और प्लीज मुझे बचा लो मैं प्रिगनट हूँ प्लीज मुझे बचा लो यह सुनने के बाद टॉम विडियो बहुत ही अच्छी बन गई है अब उसका finger cut करने के हमें कोई भी जरूरत नहीं है टॉम ने स्टेला को बालवाल बचा लिया अगली दिन स्टेला को feed करने के लिए दोनों फिर से वहा है विक उसे feed कर रहा था तो स्टेला कहती है यह मुझे उस दूसरे से खाना खाना है विक उसके बाद मानता नहीं है स्टेला ने नीचे देखा तो कल उसने टॉम को shoot किया था तो उसके bullet का cover नीचे पढ़ा हुआ था अगर विक को इसके बार में पता चलता है तो यह दोनों trouble में थे टॉम इसके पास जाकर इसे उठाने की कोशिश करता है पर विक कहता है कि तुमें कर क्या रहे हो उसे पास आने ने दे रहा था स्टेला का खाना हो जाने के बाद bullet cover के पास spoon पढ़ा हुआ था इसे उठाने के बहाने टॉम इस bullet cover को उठा लेता है बहार आने के बाद विक ने टॉम से पुछा कि तुम नर्वस लग रहे हो ऐसा क्या हुआ है टॉम कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है टॉम फिर जल्दी से toilet किया bullet cover को flush करने क्यों try करता है पर इस flush हो नहीं रहा था उसे बहुत time लग रहा था तो विक पुछता है कि हुआ क्या है विक के pressure में इस bullet cover को निगर लेता है विक के आज से चले जाने के बाद टॉम स्टेला के पास है पुछता है तुमने ऐसा क्यों कहा कि तुम pregnant हो स्टेला कहती कि मैं actual में pregnant हो और ये baby तुमारा है वो उसकी बाद मान नहीं रहा था तो स्टेला ने कहा कि मेरे पास आओ मेरे पेट को feel करो ये feel करकर टॉम ने उसे बुछा कि तुमने मुझे इसके बारे में बताया क्यों नहीं स्टेला कहती कि कभी भी तुम dependable नहीं थे जब ही तुमारी जरूरत हो तो तुम भाग जाते थे तुमारे जेल में जाने के बाद मुझे पता चला कि मैं pregnant हो मुझे लगा कि इस baby को तुमारे साहे से दूर रखना ही सही बात होगी स्टेला पुछती कि तुमने मुझे ही क्यों चूज किया था टॉम कहता है कि मैं और मेरा पाटनर जेल में मिले थे हमने वही पर kidnapping की planning की थे और मैंने ही तुमारा नाम suggest किया था मैं तुम पर बहुत जादा गुसा था तुम जेल में मुझे एक बार भी मिलने के लिए नहीं आई बीना कुछ बता है मेरे life से चली गई अब मुझे तुम जुट भी कह रही हो स्टेला कहती कि मेरे mobile में देखो उसमें report है टॉम जाकर स्टेला का mobile on करने वाला था पर उसने realize किया कि अगर स्टेला का mobile on होता है तो police को इसके location पता चल जाएगी तो उसने off कर दिया अचानक से स्टेला को उल्टी आने लग गई थी उसका पास आया उसके हाथ वेगरा निकाल दिया यह उल्टी वेगरा करती है और एक दुसरे के बहुत करीब आ गई थे वो उसके साथ intimate होने वाला था पर स्टेला ने बहुत चाला किसे उसके हैंड को कफ कर दिया वो यहां से भागने की कोशिश करती है पर एक पूरा प्लेस लॉक्त था इसके चावी उसके पास नहीं थी वो उसने अपना मोबाइल लेकर पुलिस को कॉल किया पुलिस को उसे ढूडने के लिए उसके लोकेशन की जरुवत थी है पस स्टेला को इसके बारे में पता नहीं था वो रेलाइस करती है कि कीज चाहिट टॉम के पास है टॉम से एक कीज नीचे गिर गई थी वो इसे पाने की कोशिश कर रहा था यह स्टेला ने देखा और फोन कट करकर उसके पास बोच रही थी टॉम अपनी हदकड़ियों से निकलने की बहुत कोशिश करता है यह निकल भी रही थी स्टेला जब कीज लेने के लिए उसके पास आई तो जल्दी से हैंकप से निकल कर उसके मूँ पर वो जोर से मारता है इसे ओब बेहोश हो गई थी उसे फिर से उसने बान दिया स्टेला को मारने के बाद टॉम को बुरा लगता है आज जब वीग घर पर आया तो कहता है कि स्टेला के फादर अब पैसे देने वाले है अब हमें सिर्फ एक काम है कल हम जाएंगे और पैसे लेकर आएंगे यो दोनों आज बहुत ही खुशत है पैसे लेकर क्या करेंगे इसके ब्लानिक बनाने लग जाते है अगली दिन वीग ने टॉम से कहा कि जाकर गाड़ी को तुम रेडी करो वो स्टेला को लेने के लिए आया उसके हैंकपस विगरा निकालें तभी वो स्टेला के बाज मोबाईल नोटिस करता है ये अब आउन था उसने हिस्टरी देखी तो पुलिस को कॉल क्या क्या है ये सारी चीज़े वो फिगर आउट नहीं कर पाता कि स्टेला के बाज मोबाईल आया कैसे है विगाल से निकली कैसे थी स्टेला के बाज मोबाईल एक ही केस में आ सकता है जब टॉम ने उसे दिया पर वो फिगर आउट नहीं कर बाता है कि टॉम ने ऐसा किया क्यों होगा विग ने स्टेला को बहुत मारा जो भी हुआ था यह सब कुछ सच्च स्टेला उसे बता देती है इस स्टोरी को कंफर्म करने के लिए स्टेला ने टॉम पर जो गुली चलाई थी यह वाल्स में विग को मिल जाती है इसी की पैरललल में हम देखते है कि टॉम जब गाड़ी को रेडी कर रहा था तो स्टेला के सामने उसके प्रेगनेंसी की टेस्ट उसे मिली इस रिपोर्ट से हो कंफर्म हो गया था कि स्टेला एक्च्वर में प्रेगनेंट है उसे अब तक सारे चीज़े जूट लग रही थी यह जानने के बाद वो और भी ज़्यादा कंफ्यूस्ट हो किया कि अब उसे करना क्या चाहिए स्टेला को फेसे बान कर विक टॉम से पुछता है मुझे एक बात बता तुमने उसे चूज क्यों किया था टॉम कहता है कि रीच थी और हम दोनों ने मिलकर चूज किया था मैंने सिर्फ तुमें उसकी इमेज दिखाई थी विक ने टॉम से का हम एक दूसरे के साथ ओनेस्ट होना चाहिए हम कोई भी चीज एक दूसरे से चिपाएंगे नहीं टॉम भी इसके लिए हा कहता है विक को पता था कि वो टॉम पर ट्रस नहीं कर सकता ये दोनों फें स्टेला के पास आए उसे बेहोश कर गर गाड़ी में रखकर एक लोकेशन पर लेकर आते है नदी के पास एक घर में उन्होंने इसे बन कर दिया था इनका प्रिवेसली प्लान था कि जब स्टेला को होश आएगा तो उसके पास चावी होगी वो अपने आपको खोल कर यहां से चली जाएगी पर अब विक ने प्लान चेंज कर दिया था वो कहता है अब हमारे पास चावी होगी और तुम मेरे साथ चल रहे हो टॉम ज़रा वरीड हो जाता है पर विक को शग ना जा पाए इस वाज़े सो उसके साथ जाना पड़ा यह जब अपने तय कियो है लोकेशन पर आए तो वहाँ पर कोई भी नहीं था आस-पास कही भी पैसे दिख नहीं रहे थे टॉम ने कहा कि शायद हमें फ्रेम किया जा रहा है पर विक कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैंने पहले ही लोकेशन चेंज कर दी थी मुझे तुमारे और स्टेला के बारे में सब कुछ पता है मैं तुम पहले ही जास दिया था तुम अगर मुझे सब कुछ बता देते है तो तुम बच जाते है और स्टेला और इसके बच्चे को मैं मार दूँगा और इसके जिमेदार तुम हो विक टॉम को शूट करने ही वाला था पर टॉम ने उस पर हमला करकर वहां से भाग जाता है भागते भागते विक ने दूर से उस पर गोली चलाए वो हर्ट हो गया था पर फिर भी जल्दी से यहां से भाग जाता है विक ने फिर जो अलग लोकेशन सिलेक की थी वहां से पैसे वो लेकर आता है उसका प्लान सक्सेस्फुल हो चुका था राद में और स्टेला को मारने के लिए आया उसे कहता है मैं तुम्हें एक मेडिसन दूंगा जिसे तुम्हारी डेथ होगी पर तुम कुछ भी फील नहीं करोगी उसे देने ही वाला था पर बीचे से आकर टॉम ने उस पर हमला कर दिया वो जखमी था पर स्टेला को बचाने के लिए हाँ पर आ गया था वीक के बास गण थी तुफिर से वो सिचुएशन को कंट्रोल कर लेता है टॉम को और एक गोली मारता है वो टॉम से कहता है कि तुमने सारे चीज़े बरबात कर दिये उसे फाइनल गोलियों मारने वाला था तब इस्टेला ने उसके पेर पर मार कर उसे नीचे गिरा दिया वीक की गण टॉम ने उठा ली और उसे शूट करकर मार देता है टॉम इंजोर था इस वज़े सो बेहोश हो गया स्टेला के कफस की कीज़ ये वीक के पास थी टॉम ने बहुत स्ट्रगल किया और फाइनली उसे वो दे देता है स्टेला ने अपने आपको छुड़वा लिया पर टॉम के अब डेथ हो चुकी थी वो बहर आई गाड़ी में बैठी तो उसे सारे पैसे मिल जाते है बहुत सारी इस तरीके की मुविज लेकर आते रहता है तो प्लीज ये चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल रुटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निम्यों के साथ तब तक लिए थांक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिए